आज हम नागार्जुन जी द्वारा लिखी गई कविता खुरदरे पैर की व्याख्या करेंगे। नागार्जुन जी के हृदय में जो है शोषितों और पीड़ितों के प्रति गहरी सहानुभूति है और इस कविता को पढ़ने से हमें उनकी ये बातें समझ में आती है। इस कविता में उन्होंने गरीब मजदूर एवं जैसे कूली वाले, कूली, रिक्शे वाले, ये सब जो गरीब मजदूर हैं, उनके, उनको देखकर और अपने हृदय में जो उनकी पीड़ा उठी, उसको उन्होंने इस कविता के माध्यम से व्यक्त किया है। तो शुरू करते हैं। खुरदरे पैर, खूब गए दुधिया निगाहों में, फटी बिबाइयों खुरदरे पैर, धस गए कुसुम कोमल मन में, गुठल घट्ठों वाले कुशिल कठोर पैर। इस पंक्ति में जो कवि ने है, उस गरीब मजदूरों के पीड़ा और उनकी जो उनका जो दृश्य है, उसको व्यक्त किया है कि किस तरह उनके पूरे पैर में जो विवाइया फटे हुए पैर, जैसे लाइनें, पैर में जो छोटे छोटे घाव हो जाते हैं या लाइनें पड़ जाती है, उन व्यक्तियों के बारे में बताया है कि खूब गए दुधिया निगाहों में फटी बिबाइयों के पैर, माने जो सफ़ेद आँखों में जो है उनकी जो खुरदरे पैर है, माने फटे हुए, दरारें पड़ी हुई और छोटे छोटे तकलीफ़ वाले विवाइयाँ जो हैं, उस पड़े हुए पैरों को देखकर कवि के हृदय में जो है अनोखी संवेदना जगती है और उसे उन्होंने इस कविता के माध्यम से व्यक्त किया है। धस गए कुसुम कोमल मन में, गुट्ठल घटोल वाले कुशल कठोर पैर। कवि के जो हृदय में है, कोमल हृदय में जो है, उनकी ये पैरों की जो व्यथा है, ये उनके हृदय में बस गई है, उनके पे उसका ध्यान गया है। दे रहे थे गति रबर विहीन ठूठ पैडल को, चला रहे थे एक नहीं दो नहीं तीन तीन चक्र, कर रहे थे मात त्रिविक्रम वामन के पुराने पैरों को, नाप रहे थे धरती का अहद फासला, घंटों के हिसाब से ढोए जा रहे थे। अर्थात इन पंक्तियों में जो है कभी जो रिक्शे वाले या फिर ठेले वाले ये जो व्यक्ति हैं उसके बारे में बताते हैं कि किस तरह से उनके पैरों में पूरी बिवाइयाँ यानी पूरे दरार पड़ी हैं, फटे हुए हैं और छोटे से घाव हैं, तकलीफ़ में हैं, फिर भी उसी पैरों से, खाली पैर से उस बिना रबड़ वाले यानी कि जिस पैडल पर रबड़ वगैरह नहीं रहती है, लोहे की बनी रहती है, उस पे वे अपने पैरों को चला रहे हैं और वो अपना आगे बढ़ा रहे हैं।
तो उसे कवि ने रबर विहीन ठूठ पैडल, माने जिस, जैसे रब, आप किसी साइकिल या टायर में देखोगे जो पैडल रहती है उस पर रबड़ या फिर कुछ ऐसा लगा रहता है जिससे कि आपके पैरों पे ज़ोर ना पड़े, यानी पैरों में दर्द ना हो। लेकिन वो जो मज़दूर हैं वो ठेठ मतलब बिना रबड़ के, यानी एकदम लोहे की बनी हुई ऐसी ही, उस पर वो पैडल मार मार के अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाए जा रहे हैं और अपना काम कर रहे हैं, क्योंकि वो मज़दूर है, उन्हें अपने समय पे करना है काम। और एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन चक्र, माने तीन चक्के लगे हुए हैं। जैसे आप ठेले या रिक्शे पे देखोगे कि तीन पहिए लगे रहते हैं ना, और उससे पैडल से मार मार के चलाते रहते हैं मज़दूर। तो उसी के बारे में कवि ने कहा है कि वे एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन चक्र को चला रहे हैं और अपनी पैरों, खुरदरे पैर को, पुराने पैरों को उस पर मार मार के आगे बढ़ाए जा रहे हैं और नाप रहे हैं धरती का अनहद फासला। और इस तरह से वो धरती के, माने ज़मीन को जो नापे जा रहे हैं, माने एक जगह से दूसरे जगह तक पहुँचते जा रहे हैं अपनी इन्हीं पैरों के द्वारा। घंटों के हिसाब से ढोए जा रहे हैं, मतलब उन्हें ये फिक्स है कि हमको इतने टाइम में वहाँ पहुँचाना है, यहाँ पहुँचाना है, तो उस तरह से कवि ने इसे व्यक्त किया है कि घंटों के हिसाब से ढोए जा रहे हैं, माने हर घंटे में वो चला रहे हैं अपना, माने एक जगह गए फिर वहाँ से दूसरी जगह, तो इस तरह दिन भर वो अपना इसी काम में व्यस्त रह रहे हैं। देर तक टकराए उस दिन इन आँखों से वे से वे पैर, भूल नहीं पाऊँगा फटी बिबाइयाँ, खूब गई दुधिया आँखों में, धस गई कुसुम कोमल मन में। कवि फिर से कहते हैं कि उस दिन जो है बहुत देर तक इन्होंने जब उस व्यक्ति पर गौर किया, उन मज़दूर और किसानों पे गौर जब किया, तो उन्हों उनकी आँखें जो है उस पर निगाहें टिक सी गई थी कि, और वे बार बार सोच रहे थे कितनी मुश्किल और कठिनाई से इस पैरों की दरारों की परवाह किए बिना ये मज़दूर अपने काम में लगे हुए हैं और अपनी कार्य को समय पे पूरा करने के लिए प्रतिबद्ध हैं। और इस तरह से वे बार बार अपने पैरों को उस धरती को नापने का प्रयास कर रहे थे पैरों से, उस पैडल को मार मार के। तो उस जब कवि की नज़र उस पर पड़ी तो कवि का कहना है कि देर तक टकराए, माने बहुत देर तक वे उसे निहारते रहे, ताकते रहे कि किस तरह से ये व्यक्ति चल रहा है। भूल नहीं पाऊँगा बिवाइयाँ, माने उनकी पैरों की जो बिवाइयाँ हैं, दरारें हैं, तकलीफ़ जो है, उसको मैं कभी भी भूल नहीं पाऊँगा। खूब गई दुधिया आँखों में, धस गई कुसुम कोमल मन में। और ये जो है मेरी निगाहों में एकदम टिक गई थी और मैं इसे कोमल हृदय में कभी भी इस व्यथा को और इस तकलीफ़ को मैं कभी भी नहीं भूल पाऊँगा। उन मज़दूर कूली की उस व्यथा को, उस पीड़ा को।
इस तरह से कवि जो है श्रमिकों के जो काम को वो पूजा के समान समझते हैं, जिस तरह वे अपने काम में भिड़े हुए हैं, बिना किसी रोक टोक के, बिना किसी मन में भाव भेदभाव किए वे अपने काम में जुड़े हैं। और इस तरीके से नागार्जुन जी ने जो है इस कविता के माध्यम से अपनी करुणा, करुणामयी जो दृश्य है मजदूरों की, उसे व्यक्त किया है। तो ये हमारा खुरदरे पैर की व्याख्या समाप्त हुई। धन्यवाद।